प्यारे बच्चों, इस वीडियो में टेंथ क्लास के मैथ सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर नाइन त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। हमने चैप्टर नंबर एट में ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन त्रिकोणमिति के बारे में पढ़ा है, उनके फंक्शंस के बारे में पढ़ा है, sine, cos, tangent, cotangent, secant and cosecant, उनके बारे में हमने जानकारी ली थी। अब हम इनका डेली लाइफ में क्या यूज़ होता है उनके बारे में पढ़ेंगे। देखिए, इस चैप्टर का मतलब त्रिकोणमिति का, ट्रिग्नोमेट्री का बहुत प्राचीन समय से ही हमारी डेली लाइफ में यूज़ होता रहा है। इसको अगर हम बात करें नेविगेशन में इसका यूज़ होता है, आकाशीय पिंडों को देखने के लिए, उनके बीच में दूरी ज्ञात करने के लिए इनका प्रयोग होता है। और एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात बताऊं मैं, जब हम अंग्रेज़ों के अधीन थे अठारह सौ बावन में, ब्रिटेन मतलब इंग्लैंड वाले हमारे ऊपर अधिकार करते थे, तो उसमें ब्रितानी गवर्नमेंट द्वारा अठारह सौ बावन में एवरेस्ट की जो ऊंचाई थी उसका परीक्षण किया गया था थियोडोलाइट के द्वारा, और छः अलग-अलग जगह से, छः अलग-अलग जगह से उसकी ऊंचाई मापी गई थी, वो जो बिल्कुल सही आई थी। दो बहुत ही बड़े थियोडोलाइट वहाँ पे लगाए गए थे और तभी इसका नाम माउंट एवरेस्ट उनके नाम के ऊपर रखा गया था, क्योंकि उन्होंने वो यूज़ किए थे। तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, आप इनके द्वारा, ट्रिग्नोमेट्री के द्वारा किसी भी बिल्डिंग की वास्तविक मेजरमेंट किए बिना ही हम ऊंचाई ज्ञात कर सकते हैं, कुतुब मीनार की ऊंचाई ज्ञात कर सकते हैं। जब हम इतने ऊंचे पहाड़ की कर सकते हैं तो हम कुतुब मीनार या किसी भी बिल्डिंग की आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। ग्रहों के बीच की दूरी है, वहाँ पे आ, हम आ, इनकी हेल्प ले सकते हैं। तो बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये हमारा त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग। यहाँ पे जो यूज़ होने वाला है वो चीज़ मैं बता दूँ। मान लीजिए कि आप यहाँ पे खड़े हैं या कोई वस्तु यहाँ पे है और ये मेरी बिल्डिंग है, इस बिल्डिंग से हमें डिस्टेंस का पता है और यहाँ से लेके यहाँ पे कोई चीज़ झंडा लगा है या इसका शिखर है, यहाँ मेरी दृष्टि, इसको हम दृष्टि रेखा बोलते हैं, यहाँ से मैं ऊपर की तरफ देख रहा हूँ तो दिस इज़ दृष्टि रेखा, इसको हम बोलते हैं दृष्टि रेखा। यहाँ से हम चेक कर रहे हैं, ये हमारी मीनार है। और जो ये कोण क्षैतिज रेखा के रेखा के साथ जो बनता है उसको हम बोलते हैं उन्नयन कोण, उन्नयन कोण, angle of elevation, angle of elevation. नीचे से ऊपर को देखना उन्नयन कोण कहलाता है, angle of angle of elevation English में। और अगर कोई बंदा मीनार के ऊपर खड़ा है, यहाँ से नीचे की तरफ कोई देख रहा है, तो हमारे पास दृष्टि रेखा ऐसे हो जाती है, और जो कोण बनता है, क्योंकि यहाँ पे कोण बनेगा, ये हमारा कहलाता है अवनमन कोण। लेकिन ये दोनों पैरेलल होंगी, जब आप यहाँ पे बिल्कुल सामने देखेंगे तो पैरेलल होगी, ये एंगल सेम होता है। ये हमारा कौन सा कोण कहलाता है, अवनमन कोण। यूज कैसे करते हैं, मान लीजिए एक मीनार, मीनार की ऊंचाई हमने ज्ञात करनी ही है। मीनार से आप 20 मीटर की दूरी पर खड़े हैं, 20 मीटर की, और <coughs> सॉरी यहाँ पे जो एंगल है वो 30 डिग्री बना रहा है। एंगल ऑफ एलिवेशन, उन्नयन कोण हमारा 30 डिग्री है। ये हमारे पास मीनार है ए बी सी और ये पॉइंट हमने सी ले लिया। तो हमारे पास इस ट्रायंगल ए बी सी में, ट्रायंगल ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में ये 90 डिग्री का होगा, इसके सामने वाला कर्ण होगा, ये हमारा लंब, ये हमारा आधार, लंब बटे आधार ए बी बटे बी सी, लंब बटे आधार किसके बराबर होता है, टेंजेंट थीटा, क्योंकि इसके सामने वाला हमारा लंब होगा, टेंजेंट थीटा, टेंजेंट थीटा मतलब यहाँ पे हमारे पास कितना है, 30 degree. So A B, A B हमने निकालना है, बी सी की वैल्यू हमारे पास कितनी है, 20, और टेंजेंट 30 की वैल्यू हमारे पास कितनी होती है, वन अपॉन रूट थ्री। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ए बी की वैल्यू हमारे पास ट्वेंटी अपॉन रूट थ्री हो जाएगी। और नीचे से रूट अगर हम ख़त्म करें तो हम क्या कर देते हैं, रैशनलाइजेशन करते हैं, रूट थ्री और root three means twenty upon three root root three की वैल्यू हम one point seven three two value multiply करके आगे भी वैल्यू निकाल सकते हैं, इतना भी छोड़ेंगे तो भी काम चलेगा। तो हाइट ऑफ मीनार, हमने मीनार की ऊंचाई बीस बटे तीन वर्गमूल तीन मीटर के इक्वल निकाल दी। तो हम आसानी से निकाल सकते हैं। हमें क्या क्या पता होना चाहिए, हमें मीनार से उस व्यक्ति की दूरी पता होनी चाहिए, यहाँ पे जो एंगल है वो पता होना चाहिए, तो ऊंचाई हम निकाल सकते हैं। अगर हमें ऊंचाई दी हुई है, हमें दूरी बतानी है, तब भी हम निकाल सकते हैं इन्हीं फार्मूले से। अगर हम ऊपर बैठे हैं, यहाँ से यहाँ डिस्टेंस निकालनी है या हमें एंगल निकालना है, अवनमन कोण या उन्नयन कोण, तो वो सारी चीज़ें हम आसानी से निकाल सकते हैं। चलिए अब एक्सरसाइज 9.1 के क्वेश्चन करते हैं, आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक्सरसाइज 9.1 का पहला क्वेश्चन, सर्कस का एक कलाकार एक 20 मीटर लंबी डोरी पर चढ़ रहा है। देखिए इस आकृति में 20 मीटर लंबी डोरी पर चढ़ रहा है जो अच्छी तरह से तनी हुई है और भूमि पर सीधे लगे खंबे के शिखर से बंधा हुआ है। यदि भूमि सतह के साथ डोर द्वारा बनाया गया कोण 30 डिग्री का है, ये मतलब उन्नयन कोण हमारा कितना हो गया, 30 डिग्री। खंबे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। हमने ए बी की वैल्यू ज्ञात करनी है, बहुत ही आसान सा है। सॉल्यूशन देखिए, माना खंबे की ऊंचाई, खंबे की ऊंचाई हमने ए बी को क्या मान लिया, एच मीटर। मान लीजिए ये एच मीटर है। उन्नयन कोण हमारा कितना है, उन्नयन कोण ये हमारा एंगल ए सी बी कितने डिग्री का हो गया, 30 डिग्री का, 90 डिग्री। ये हमारा कर्ण, ये हमारा लंब, ये हमारा आधार। हमें क्या चाहिए, हमें ऊंचाई इसकी चाहिए। एक वैल्यू ये दी हुई है, एक ये वैल्यू ये दी हुई है। तो लंब बटे कर्ण हमारे पास क्या होगा, त्रिभुज ए बी सी में हम बात करें एंगल बी हमारा 90 डिग्री है, तो ए बी, ए बी मतलब लंब, लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण ए सी, लंब बटे कर्ण क्या होता है, साइन होता है, तो साइन 30 डिग्री। ए बी का मान हमारा एच है, ए सी का मान हमें कितना दिया हुआ है, 20। यहाँ पे हमें ए सी की वैल्यू कितनी दी हुई है, 20 मीटर। सो साइन 30 का मान क्या होता है, एक बटा दो। इसको इधर लेके जाएंगे, h is equal to twenty upon two, answer ten. So खंबे की ऊंचाई कितनी हो गई, खंबे की ऊंचाई हमारे पास हो गई 10 मीटर। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, सिर्फ क्वेश्चन समझ में आना चाहिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही आसान से होने वाले हैं। चलिए अब क्वेश्चन नंबर सेकंड करते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, स्टेटमेंट अच्छे से पढ़ेंगे तो क्वेश्चन बहुत ही आसान सा है। आंधी आने से एक पेड़ टूट जाता है और टूटा हुआ भाग इस तरह से मुड़ जाता है कि पेड़ का शिखर जमीन को छूने लगता है। मान लीजिए हमारे पास ऐसे एक पेड़ था, ठीक है, और यहाँ से टूट के ये नीचे ऐसे गिर गया और ये ज़मीन को छूने लगा। पहले ये पूरा पेड़ था, बीच में से यहाँ से टूटा, यहाँ पे ज़मीन को छूने लग गया और इसके साथ 30 डिग्री का कोण बनाता है। ज़मीन को छू रहा है, यहाँ पे कितने डिग्री का कोण बना रहा है, 30 डिग्री का कोण बनाता है। पेड़ के पाद बिंदु की दूरी, पेड़ का पाद बिंदु कौन सा होगा, ये होगा। यहाँ से जहाँ पेड़ का शिखर जमीन को छूता है 8 मीटर है, मतलब ये दूरी हमारी कितनी होगी, 8 मीटर होगी। पेड़ की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। अब पेड़ की जो ऊंचाई होगी हमारे पास ये भी होगी और ये भी होगी। ये कहाँ पे आ गई, यहाँ पे। तो हमने ये दोनों निकालने हैं। मान लीजिए मेरा ए है, ये बी है और ये सी है। ये सी पॉइंट यहाँ पे आके टच कर रहा है, तो हमें A B plus B C चाहिए, ठीक है। चलिए सॉल्यूशन देखिए। माना पेड़ की ऊंचाई, पेड़ की ऊंचाई हमारे पास ए सी है, मतलब किसके equal, A B plus A B plus B C. पेड़ के पाद बिंदु से, पाद बिंदु से शिखर जो जमीन पे लगा है, शिखर तक दूरी हमारे पास एसी, एसी की वैल्यू हमारे पास कितनी दी हुई है, 8 मीटर। और उन्नयन कोण, हमारा उन्नयन कोण यहाँ दिया हुआ है, कोण कौन सा है, कोण A C B, that is equal to thirty degree, 30 degree है। ये 90 डिग्री, ये कर्ण यहाँ पे एंगल है, तो ये हमारा आधार, ये हमारा लंब हो जाएगा। तो हम बात कर रहे हैं पहले लंब बटे आधार की। त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में ए बी बटे ए सी लूँ मैं, यहाँ पे एंगल ए हमारा कितना है, 90 डिग्री, तो ए बी बटे ए सी लंब बटे आधार किसके बराबर होता है, tangent, tangent 30 degree. A B का मान हमने निकालना है, ए सी का मान हमें कितना दिया हुआ है, 8, और टेंजेंट 30 का मान क्या होता है, एक बटा वर्गमूल तीन। यहाँ से हमारे पास <clears throat> सॉरी ए बी की वैल्यू आठ बटे वर्गमूल तीन हो गई। और यहाँ से अगर हमने वर्गमूल तीन नीचे से ख़त्म करना है तो हम क्या करेंगे, रैशनलाइजेशन कर देंगे, परिमेयीकरण कर देंगे, तो ए बी का मान हमारे पास आ जाएगा 8, नीचे तो 3 हो गया और ऊपर वर्गमूल तीन। A B is equal to eight root three by three metre. ठीक है, अब हम बात कर रहे हैं बी सी निकालना हमने, सो दोबारा फिर त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में हम एंगल ए हमारा 90 है, हमारे पास बी सी, बी सी क्या होगा, कर्ण है, और ए सी हमारे पास क्या है, आधार है। आधार बटे कर्ण, ए सी बटे बी सी ले रहा हूं मैं। आधार बटे कर्ण क्या होता है, कोस थीटा। आधार बटे लंब बटे कर्ण साइन थीटा, आधार बटे कर्ण कोस थीटा, लंब बटे आधार टेंजेंट थीटा। तो हमारे पास ये वैल्यू होगी कोस 30। अब ए सी का मान 8 मीटर है, तो यहाँ पे कर देते हैं हम 8 बटे बी सी का मान हमने निकालना है। कोस 30 की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री बाई टू, वर्गमूल तीन बटे दो, किसकी वैल्यू होती है ये, कोस 30 की। बीसी इधर जाके मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, बीसी इज इक्वल टू, ये हम इधर लेके आए उल्टा हो जाएगा, ये आठ दूनी सोलह बटे वर्गमूल तीन हो गया, सोलह वर्गमूल सोलह बटे वर्गमूल तीन। इसका भी हमने परिमेयीकरण कर दें, वर्गमूल तीन से गुणा वर्गमूल तीन से भाग, तो बीसी का मान कितना हो जाएगा, सोलह बटे तीन वर्गमूल तीन मीटर। अब इन दोनों को जोड़ दीजिए तो पेड़ की जो ऊंचाई है हमारे पास क्या हो जाएगी, पेड़ की ऊंचाई, इन दोनों को हमने जोड़ना है। ए सी बराबर है A B plus B C. What is A B? A B का मान हमारा कितना आया था? आठ वर्गमूल तीन बटे तीन, और बी सी का मान हमारे पास आ गया सोलह वर्गमूल तीन बटे तीन। लघुत्तम सेम ही होगा हमारे पास क्योंकि तीन है। आठ वर्गमूल तीन सोलह वर्गमूल तीन को जोड़ेंगे तो कितना होगा? चौबीस वर्गमूल तीन, काट दीजिए आठ, ये हमारे पास हो गया आठ वर्गमूल तीन मीटर। तो पेड़ की ऊंचाई हमारे पास कितनी आ गई? आठ वर्गमूल तीन मीटर। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और बहुत ही आसान है। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चंस के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।